स्वपन लोग की दुनिया में आप सब का फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सपने में गैंदे का फूल देखना कैसा होता है दोस्तो जैसे कि आप सब लोग जानते ही हैं कि गैंदे का फूल कौन सा होता है गैंदे का फूल येलो कलर का होता है और यो पूझापाट और घर की सजावट ये सजावट में यूज किया जाता है दोस्तो स्वपन जुति शासर में देखा जाए तो यह बहुत ही शुब माना गया है लेकिन कुछ लोग भ्रामक जानकारी फिलाकर सपने में गैंदे का फूल देखना एक गलत मतलब बता देते हैं तो दोस्तों सपने में गैंदे का फूल देखना व्यक्ति के जीवन में खुशियों का पल आने की और संकेत देता है गैंदे का फूल एक ऐसा फूल है जो लगबक सभी देवी देवताओं की पूजा में उपयोग किया जा सकता है साथी गैंदे का फूल बहुती खुबसूरत खुश्वुदार होता है जिसे घर में लगाने से घर का वातवरन ही सुगंदित हो जाता है और अगर आप सपने में गैंदे का फूल देखें देख लेते हैं तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपका आने वाला कल आपके जीवन में गैंदे के फूल की भाति सुगंदित होने वाला है अगर आप किसी बिमारी या किसी बड़े रोग से ग्रसित है तो आपकी बिमारी मुख्थुक होने की और संकेत करता है चोति शास्त्रियों के वदावे गैंदे का खूल सपने में अगर आप देखते हो तो आपको जीवन में कोई विश्वस्मी ये मित्र मिलने वाला होता है साथ ही ये सपना संकेत करता है कि आपके भागे में व्रदी होने वाली है और आपको समाज में मान समान भी मिलने वाला है इस सपने का एक नेगेटिव अर्थ यह भी होता है कि आने वाले समय में आपको मानसिक परिशानियों को सामना करना पड़ सकता है दोस्तो सपने में गैंदे के फूल का अगर आप गार्डन देखते तो इसका क्या आरत होता है तो दोस्तो सपने में गैंदे का बगीचा या गार्डन देखना भी अच्छा सपना माना जाता है ये सपना संकेत करता है कि आगे आने वाले समय में आपको सफलता मिलने वाली है ये सफलता आपको अपने कामों में या किसी अन्य छेत्व में मिलने वाली है सपने में गैंदे के खराफून देखना अच्छा नहीं माना जाता ये सपना संकेत करता है कि आगे आने वले समय में आपको किसी मांसिक परिशानी का सामना करना पड़ सकता है ये मांसिक परिशानी किसी भी प्रकार्गी हो सकती है ये पारिबारी भी हो सकती है ये नोकरी ये विपार से जूड़ी भी हो सकती है वहीं दोस्तों यदि आप सपने में गैंदे के फूल का पेड़ देखते हैं तो इसका क्यार दोता है दोस्तों यदि आप सपने में गैंदे का पेड़ देखते हैं तो ये शुब और अशुब दूनों ही फल देता है डिपेंड करता है कि आपने किस प्रकार से गैंदे का पेड या पोधा देखा है अगर आप सपने में गैंदे का पेड देखते हैं तो उस गैंदे के पेड में फूल खिला हुआ देखते हैं तो यह सपना आपको शुख फल देता है, आपके जीवन में खुश्य लेकर आता है, आपको रोक से निजात दिलाता है वही दूसरी और अगर आप सपने में गैंदे का पेड़ देखते हैं, उस पेड़ में एक भी फूल आपको नजर नहीं आता मतलब से गैंदे का पेड़ ही आप देखते हैं, तो यह सपना शुख नहीं माना गया ऐसा सपना देखने पर आपको कड़ी मेहनत करने के बाद भी उस मेहनत का इच्छित परणाम प्राप्त नहीं होगा आपके जीवन में चिंता, निराशा और परिशानिया घेरे रहेंगी और क्याई प्रकार के अग्यात रोग आपको घेरने की कोशिश करने लगते हैं इसलिए सपने में बिना फूल वाले गैंदे का पेड़ देखना अशुख परणाम देता है इसके बुरे प्रभाब से बचने के लिए आप अपने इश्ट देव की पूजा अराधना करते रहें वहीं दोस्तों यदि आप सपने में बहुत सारे गैंदे के फूम देखते हैं तो इसका क्यार दोता है तो दोस्तो सपने में बहुत सारे गैंदे के फूम देखना स्वापनिशास के अनुसर बहुत दिशुप सपना माना गया है अगर आप सपने में बहुत सारे गैंदे के फूम देखते हैं तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपके जीवन में ढेज सारी खुशियां अचानक से आने वाली हैं। आपके घर कोई नया मेहमान आ सकता है। या फिर आपके घर में कोई नया कारेक्रम हो सकता है। पुजापाट या कोई उस्सब कायोजन हो सकता है। जिससे घर में उस साह का माहूल बना रहेगा या फिर अगर आपके घर में कोई लंबे समय से बिमार चल रहा है या आप खुद लंबे समय से बिमार चल रहे हैं तो शीर आपकी बिमारी से मुट्ती मिल जाएगी जिससे आपको बहुत खुशी महसूस होगी तो यह सपना कुल मिलाकर खुशिया देनी वाला सपना मानागरा है वही दोस्तो यदि आप सपने में सुखे वे गैंदे के फूल देखते हैं तो इसका क्यारत होता है तो दोस्तों सपने में सुखे वे गैंदे का फूल देखना बहुत ही अशुफल देने वाला सपना बताये गया है अगर आप सपने में देखते हैं कि कोई गैंदे का फूल सुखा पड़ा हुआ है या कोई गैंदे के फूल का पेड़ सुप गया है तो ये सपना आपके लिए शुब नहीं है ये सपना आपके लिए ये संकेर देता है कि आगयाने वाले समय में आपके घर में खुशिया दूर होने वाली है अचानक से कोई भी दुरगट ना घट सकती है जिससे घर का खुशी का महुल खराब हो सकता है धन की हानी हो सकती है और परिवार के सदस से विमार बढ़ सकते हैं इसलिए अगर आप सपने में सूखे गैंदे के फूल देख लेते हैं तो आपको एक काम करना चाहिए कहीं से भी एक गैंदे के पेड़ खरीद कर लाएं और अपने घर में लगाएं और उस गैंदे के फूल में रोज पानी डालें उस गैंदे के फूल आ जाए तब उसे वह फूल तोड़कर अपने इस देव को समर्पित कर दें वही दोस्तों यदि आप सपने में भगवान को गैंदे के फूल चड़ाते हुए देखते हैं तो यह बहुती अच्छा सपना माना गया है यह सपना शुब और मनुकामना पूर्ण होने वाला सपना बताए गया है अगर आप सपने में देखते हैं कि आप किसी मंदिल में या घर में किसी भी देवी देवता की पूजा कर रहे हैं और उस पूजा में गैंदे के फूल का प्योग किया है तो ये सपना आपके लिए संकेत देता है कि आप जिस भी देवी देवताओं की निकट भगशे में गैं गैंदे का फूल चड़ाना एक अच्छा सपना माना गया है वहीं दोस्तों यदि इसके साइकलोजी मीनिंग की तरव की बात की जाए तो सपने में गैंदे का फूल देखना यह बताता है कि आप काफी इमोशनल है और आप दूसरे की फीलिंग की कदर भी करते हैं साथ ही आप कि फीलिंग और वाइबस चाहते हैं आप काफी sensitive पर्शन है आप यह सपना आपका तो इस तरीके का सपना आपको दिखा कर आपका सब कोंसिंस्माइड अपने आपके बारे में आपको बता रहा होता है तो इस तरीके से कुल मिलाकर सपने में ग्यांदे का फूल देखना एक अच्छा सपना माना गया है तो दोस्तों यह था मतलब सपने में ग्यांदे का फूल देखना उम्मीद करते हैं हमारे द्वारा दीगे जानकारी आपको पसंद आई होगी ऐसी जानकारी के लिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों